Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSIR की तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल कर आया है वो आईटीआई वालों के लिए। आईटीआई जैसे कि CAD, CAM, electrician, electronics mechanics, instrument mechanics, fitter, turner, machinist, mechanic, information technology mechanic या मशीन टूल टेक्नोलॉजी या ड्राफ्टमैन सिविल से है तो ये रिक्रूटमेंट आपके लिए है। यहाँ पे देखिए, जब आपको ये Official Website का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो यहाँ पे आप आएंगे तो लिखा हुआ है recruitment to the post of technician one, advertisement number S C three slash two thousand twenty. इसके एडवर्टाइजमेंट को आपको डाउनलोड कर लेना है यहाँ पे क्लिक करके। जैसे ही डाउनलोड कर लेंगे तो आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा और ये ओपन हो जाएगा पीडीएफ। देखिए पीडीएफ ओपन हो चुका है CSIR वाला, यानी कि CSIR structural engineer research centre की तरफ से जो आया हुआ है रिक्रूटमेंट, जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर SC three two thousand twenty का है। तो इसकी डिटेल नोटिफिकेशन की मुख्य मुख्य बातें कर लेते हैं, जैसे कि तो ये नोटिफिकेशन डिटेल्स हम लोग देख लेते हैं। आप वीडियो को अंत तक बने रहेगा, इसमें हम बताएंगे कि आपको कैसे अप्लाई करना है, कहाँ से आपको अप्लाई करना है, ठीक है। और दूसरी बात, किस किस पोस्ट के लिए कितनी पोस्टें आई हुई हैं और क्या क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। सबसे पहला पोस्ट यहाँ पे आया है पोस्ट कोड टेक्नीशियन AML का, लेवल टू है, जिसकी सैलरी रहेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक, ठीक है। और आपको अलाउंस भी मिलेगा। इनके अलावा यहाँ पे टोटल एक पोस्ट आया हुआ है जिसमें आपका क्लास टेंथ पास होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ आपका कैड या कैम में आईटीआई होना चाहिए, या दो साल का फुल एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए apprentice training from a recognised board CAD CAM में, तो आप एलिजिबल है। यहाँ डिजायरेबल है कि वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होगा तो बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। उसका दूसरी जो पोस्ट आई हुई है वो टेक्नीशियन की ही है, लेकिन इसमें टेक्नीशियन फर्स्ट की है, जिसमें इंजीनियर वर्क सुपर सर्विस का है, एक पोस्ट इसमें आया हुआ है जो कि एससी वालों के लिए। यहाँ पे मैक्सिमम एज तैंतीस साल है। यहाँ पे टेंथ पास होना चाहिए फिफ्टी परसेंट के साथ, उसके साथ साथ आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से आर नेशनल या स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए, अथवा दो साल का फुल एक्सपीरियंस होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में। आपका वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए अगर आपके पास है तो रेपुटेटेड ऑर्गेनाइजेशन से। इनके अलावा आपका कोई भी एक्सपीरियंस होगा आपके ट्रेड से रिलेटेड तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए टेक्नीशियन का यहाँ पे है F L L one one post आया हुआ है, अनरिजर्व है, अट्ठाईस साल यहाँ पे एज लिमिट है। दसवीं पास के साथ साथ आपको इलेक्ट्रीशियन या इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स से ट्रेड टेस्ट या एनसीवीटी या एससीवीटी से पास होना चाहिए, या टू इयर्स का फुल एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका इलेक्ट्रीशियन या इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है।
डिजायरेबल है ये वर्किंग एक्सपीरियंस सभी में तो डिजायरेबल है, यानी कि आपके पास होगा तो अच्छा है, नहीं है तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ देखिए अगला जो पोस्ट आया हुआ है टेक्नीशियन, ये ओबीसी वालों के लिए है, एक पोस्ट है यहाँ पे 50% मार्क के साथ टेंथ पास होना चाहिए। उसके बाद आपका यहाँ पे instrument mechanics, fitter, machinist, turner trade से एनसीवीटी या एससीवीटी सर्टिफिकेट से पास होना जरूरी है, या इनके अलावा दो साल का आपका एक्सपीरियंस है instrument mechanic, fitter, machinist, turner से, तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगला जो पोस्ट आया हुआ है टेक्नीशियन का, वो वन पोस्ट है ई डब्ल्यू एस वालों के लिए, जिसकी अट्ठाईस साल एज लिमिट है। सबकी सैलरी यहाँ पे समान है, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक। तो फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ हाई स्कूल पास होने के साथ साथ आपको mechanic, electronic mechanics, information technology, mechanic, machine tool maintenance, instrument mechanic trade से एनसीवीटी या एससीवीटी ट्रेड से पास होना चाहिए। किसी भी, यानी कि एनसीवीटी वाले भर सकते हैं, एससीवीटी वाले भर सकते हैं। आर या अथवा आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है इनसे रिलेटेड, जैसे कि मैकेनिक या electronics mechanics, information technology, machine tool maintenance, किसी में से दो साल का फुल एक्सपीरियंस है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। अगला जो पोस्ट आया हुआ है जो कि ये भी टेक्नीशियन का ही है, टी टी आर आर एस का, यहाँ भी एक पोस्ट आया हुआ है, अट्ठाईस वर्ष, इसमें फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ टेंथ के पास होना जरूरी है। ये ड्राफ्टमैन सिविल वालों के लिए है, ठीक है। N C V T, S C V T किसी से भी पास आउट है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, अथवा दो साल का आपने ऑलरेडी टेंथ पास करके ड्राफ्टमैन सिविल से एक्सपीरियंस लिया हुआ है दो साल का, तो भी आप फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। अगला जो पोस्ट आया हुआ है टेक्नीशियन वन, ये वेल्डर वालों का है, वेल लिखा है डब्ल्यू एल, एक पोस्ट है यहाँ पे अट्ठाईस साल मांगा हुआ है। मैं बार बार कह रहा हूँ यहाँ पे सभी के पे स्केल लगभग बराबर है, उन्नीस सौ उन्नीस हज़ार रुपये लेकर उन्नीस सौ उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक। यहाँ फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ हाई स्कूल के साथ साथ आपका फिटर, स्ट्रक्चरल मैकेनिक, मशीन या टूल मेंटेनेंस से एनसीवीटी या एससीवीटी सर्टिफिकेट होना चाहिए, अथवा दो साल का फुल एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड में, तो भी आप फॉर्म के लिए एलिजिबल है। अब बात करेंगे यहाँ पे मुख्य बिंदुओं को, जैसे कि टेक्नीशियन पोस्ट जो लेवल टू आया हुआ है, यहाँ पे उन्नीस हज़ार आपको मिलेगा, उन्नीस हज़ार नौ सौ मिलेगा, प्लस अलाउंस मिलकर आपको आपको हैंड में टोटल तीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये आपको हैंड में मिलेंगे, ठीक है। आपकी सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर आपकी सैलरी तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक वो होगा, ठीक है। तो अभी जब आप ज्वाइनिंग करेंगे तो तीस हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये आपको हाथ में मिलेगा। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस के पहले ये एज होनी चाहिए, जो भी एज है। The date of determine the age limit, experience, qualification, यानी कि लिमिट, एज लिमिट, एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन ये इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से पहले का होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप एलिजिबल है इस फॉर्म को भरने के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पे The period of experience in discipline area of work, यानी कि आपका जो भी ट्रेड है उसी एरिया में आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। जैसे आपने इलेक्ट्रीशियन से भरा हुआ था तो इलेक्ट्रीशियन से फुल टाइम दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप भर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज आप नहीं भर पाएंगे, एक साल का है तो एक्सपीरियंस आपके पास। दूसरा मोड ऑफ सिलेक्शन कैसे होगा, तो आपको यहाँ पे सिलेक्शन जो होगा द टेक्नीशियन पोस्ट के लिए the candidate fulfil all necessary eligibility criteria as recommended by the screening committee will be invited for trade test. पहले ट्रेड टेस्ट होगा आपका, उसके बाद those who qualify, जो लोग ट्रेड टेस्ट को पास करेंगे उनका रिटन टेस्ट होगा। उसके बाद रिटन टेस्ट में आपका पेपर फर्स्ट में मेंटल एबिलिटी टेस्ट यानी कि रीजनिंग का क्वेश्चन होगा, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश का क्वेश्चन होगा, और पेपर थर्ड में आपका कंसर्न जो सब्जेक्ट जिस भी ट्रेड से आप भरे हुए हैं उनसे क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो पहला आपका जो ट्रेड टेस्ट होगा और दूसरा जो होगा आपका वो पेपर मेंटल एबिलिटी और जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश और कंसर्न सब्जेक्ट से जो आप भरे हुए हैं उनसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब आपको बात करेंगे यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं वो फॉर्म को इस वेबसाइट पे जाकर भर सकते हैं, W W dot S E R C dot R E S dot in पर से भर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो दूँ, दे दूंगा। इसके अलावा आपको ऑनलाइन फॉर्म ही भरना है, website C S I R S E R C website पे जाकर भरना है। और आपको other application will be not acceptable, no other mode, यानी कि आप डायरेक्ट फॉर्म को डाउनलोड करके या किसी माध्यम से भर रहे हैं तो नहीं, ऑनलाइन ही आपको भरना है। और आप जो फॉर्म भरने के बाद आपकी फ़ीस लगेगी यहाँ पे पाँच सौ रुपये लगेगा, जो कि आपको नेट बैंकिंग के माध्यम से पेड करना है, या आप अकाउंट में डायरेक्टली ये account number, account number, account holder name, bank name, I F C code, M I C R number दिया हुआ है, इसमें भेजकर अपना फीस को सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। जो भी फीस आप पेड कर देंगे एक बार, वो फीस नॉट रिफंडेबल होगा। और ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है ये आपको भर लेना है इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से पहले, पाँच साढ़े पाँच बजे तक आपको मौका रहेगा। इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले ये फॉर्म को भर लेना है। तो जितनी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे हमने इस वीडियो में बता दिया। अगला वीडियो में जल्द लेकर आऊँगा कि आपको फॉर्म को कैसे फिल करना है। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें कि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे वीडियो का। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.